Namaskar दोस्तों, स्वागत है आपका Medical jankari में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों ciprofloxacin एंटीबायोटिक्स के बारे में, जो आता है फ्लोरोक्विनोलोन के संवर्ग की तरफ से देखने को मिल जाता है। ये एक एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने में या उसको ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रभावी एक एंटीबायोटिक ड्रग्स होता है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, पूरी जानकारी आपको इसी के बारे में हम आज बताने वाले हैं। क्या क्या इसके यूजेस हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, डोजेज़ क्या होने चाहिए, प्रिकॉशन क्या होने चाहिए और क्या इसके ब्रांडेड मेडिसिन आपको कहाँ पर मिल सकती है, किस प्रकार से आपने इसका यूज़ करना है। तो कम्प्लीटली वीडियो के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों चलते हैं आगे वीडियो पे। तो दोस्तों ciprofloxacin आपको कई सारे ब्रांडेड मेडिसिन का मिल जाएगा, जैसे कि Ciprobid के नाम से हो गया, सिप्लॉक्स के नाम से हो गया और फ्लॉक्स के नाम से भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। ये दोस्तों तो मैंने आपको बताया ही, ये एथिकल ब्रांड आती है, लेकिन इनके जेनरिक भी आपको देखने को मिल जाता है, जैसे फ्लॉक्सिब हो गया और भी कई सारे ब्रांडेड या लोकल के नाम से जो जेनरिक मेडिसिन होती है जो काफ़ी अच्छी होती है। सिप्ला, एबर्ट जैसी कई सारी कंपनियों का ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। ये आपको 250 mg और 500 mg में आसानी से उपलब्ध हो जाता है। साथ में ये आपको टैबलेट के रूप में, इंजेक्शन के रूप में और IV fluid के रूप में अवेलेबल होता है, जो इंजेक्शन का ही एक रूप होता है, और आई ड्रॉप को भी आपको मिल जाता है। मेडिकल्स में आसानी से ये उपलब्ध हो जाता है। ये काफ़ी जाना माना एक एंटीबायोटिक है जो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। यह मेडिसिन जो होती है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने में और इन्फेक्टिव जो पर्सन रहता है उसके उपचार में बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। साथ में क्या होता है, एंटीबैक्टीरियल एंड एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है, जिसकी वजह से जो मतलब बैक्टीरिया की वजह से इन्फेक्शन हो जाते हैं तो उस इन्फेक्शन को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा यूजेबल ये मेडिसिन होती है ciprofloxacin. ये आपको जैसे मैंने आपको बताया 250 और 500 mg में टैबलेट के फॉर्म में भी आसानी से उपलब्ध हो जाती है। जैसे अभी बताया है ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। इसकी यूजेस की बात करते हैं तो इसका मुख्य यूज़ होता है, मतलब पसंदीदा जो एंटीबायोटिक होता है किस बीमारी में दिया जाता है वो होता है विषम ज्वर, यानी जिसको टाइफाइड कहा जाता है या आंतों का बुखार कहा जाता है। ये पर्सनली फर्स्ट एक ऐसा एंटीबायोटिक है जो हर टाइफाइड के पेशेंट को उपयोग किया जाता है, क्योंकि ये बहुत अच्छा बेस्ट एंटीबायोटिक की श्रेणी में आता है और आंतरिक रोग में भी उपयोगी साबित होता है। साथ में इसके यूजेस होते हैं जैसे कि यूटीआई इन्फेक्शन हो गया, पेशाब में जलन हो रही है, पेशाब रुक रुक के आ रहा है, पेशाब में पीलापन आ रहा है, पेशाब करते हुए दर्द हो रहा है या ऐसी कंडीशन हो रही है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। साथ में गनोरिया के रोग में उपयोग कर सकते हैं, जो एक यौन संचारित रोग होता है। वाउंड को भरने के लिए यानी घाव को भरने में या फिर सर्जरी हुई है, टाँके लगे हैं, उनको भरने के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। साथ में स्किन डिसऑर्डर में जैसे कि फोड़े हो रखे हैं, फुंसी हो रही है या फिर स्किन में रैशेज हो रहे हैं, घाव बन गया है तो भी फोड़े फुंसी में जो इम्पेटिगो वगैरह भी मैंने आपको बताया था, उस कंडीशन में भी इसको यूज़ किया जा सकता है। फीमेल्स इन्फेक्शन में हो गया आपका, श्वसन मार्ग संक्रमण में भी इसको यूज़ किया जाता है। मेनिंजाइटिस हो गया, यानी जिसको मस्तिष्क ज्वर भी कहते हैं। साथ में ये आई इन्फेक्शन में, जिसको आई इन्फेक्शन हो जाती है, जैसे आंखों में दाने वाने हो जाते हैं, गुहेरी हो जाती है, आंखों में पानी पस वस निकल रहा है या फिर आंखों में पानी वानी निकल रहा है, तो भी ciprofloxacin को आप आसानी से उपयोग में ला सकते हैं। ये एयर इन्फेक्शन में भी काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होता है। एयर इन्फेक्शन में होता है कि एयर ड्रॉप होता है तो उस कंडीशन में इसको यूज़ किया जाता है। साथ में बोन के इन्फेक्शन हो गया, स्टमक इन्फेक्शन हो गया, और जो किसी किसी क्या होता है कभी कभी डायरिया बहुत ज़्यादा हो जाता है तो डायरिया को रोकने के लिए भी ciprofloxacin का यूज़ कर सकते हैं। यह ciprofloxacin TZ के रूप में आपको अवेलेबल हो जाती है, जो डायरियल इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। आसानी से मेडिकल्स में मिल जाएगी और बहुत अच्छे इसके उपयोग होते हैं, लेकिन कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। ज़्यादातर जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो इंजेक्शन के होते हैं। डायरेक्टली इसके अगर आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले, जो मेनली फर्स्ट साइड इफ़ेक्ट होता है वो होता है आंखों में सूजन आनी शुरू हो जाती है। अगर आपको ऐसा कुछ हो रहा है तो समझ जाइएगा आपको ciprofloxacin से ही एलर्जी हो गई है, तो इसको यूज़ ना करें। साथ में मितली, पेट दर्द, सिर चकराना या फिर सूजन वगैरह होना, जैसे मैंने आपको बताया है, अगर ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिले तो दवाई को बंद करें और डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लीजिएगा। अब डोजेज़ की बात कर लेते हैं तो दोस्तों एडल्ट और पेडियाट्रिक और टीनेजर में अलग अलग डोजेज़ होती है। एडल्ट को दोस्तों 250 mg से 500 mg तक दिन में 2 से 3 बार तक दिया जा सकता है, और चाइल्ड में 5 से 15 mg तक पर kg के हिसाब से दिन में 1 से 2 बार उपयोग में ला सकते हैं। और इंजेक्शन का रूप जो होता है वो 1 से 2 बार दिया जा सकता है, 200-400 mg। और जो फ्लूइड होता है जैसे अभी आप देख रहे हैं तो इसको दिन में एक ही बार काफ़ी सफिशेंट होता है, 100 ml का ये फ्लूइड आता है। जैसे कि कभी कभी क्या होता है कि टाइफाइड के फीवर में फ्लूइड का तो यूज़ किया ही जाता है, तो डायरेक्टली इंजेक्शन अदर इंजेक्शन ना दे के इस इंजेक्शन को आप उनको पेशेंट को फ्लूइड का माध्यम से इसको उपयोग कर सकते हैं। अब निषेध की बात करते हैं, 2 साल से कम बच्चों को इसको उपयोग नहीं करना है किसी भी कंडीशन में। गर्भावस्था है, दुग्ध अवस्था है या फिर हाइपर सेंसिटिव जो पर्सन होते हैं उनको भी ये ड्रग्स नहीं देना है, तुरंत उनको ये रिएक्शन कर जाएंगे या फिर कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो जाएंगे। दोस्तों सावधानी की बात कर लेते हैं, जैसे कि कुछ किसी को किडनी की प्रॉब्लम है या फिर मिर्गी के दौरे आते हैं, लिवर का इन्फेक्शन है या फिर आंतों में किसी प्रकार का और इन्फेक्शन है तो भी इसको यूज़ नहीं करते हैं। या फिर कोई इस दवाई को लेने के बाद जो होता है मरीजों को मशीनरी चीज़ पे अवॉइड करना चाहिए। साथ में जिनकी प्रॉब्लम है, नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम है, यानी माइंड की कुछ दवाइयाँ चलती है तो भी इनको यूज़ में नहीं लाना है। इसके साथ अगर कोई पेन किलर जो होता है, NSD होता है, NSTS होता है, जो अफीम रहित पेन किलर्स होते हैं, इसके साथ अगर देने से तो ciprofloxacin के प्रभाव जो होते हैं वो ज़्यादातर बढ़ सकते हैं।
ये दोस्तों शेड्यूल एच का ड्रग्स होता है जिसको प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से ही आपको उपयोग में लाना चाहिए, यानी जब तक आपका डॉक्टर रिकमेंड ना करे तब तक कि आपको इसको यूज़ में नहीं लाना चाहिए। तो दोस्तों ये था कुछ ciprofloxacin के बारे में कम्प्लीटली जानकारी, इसके यूजेस, साइड इफेक्ट, डोजेस के बारे में अच्छे से मैंने आपको समझा दिया है। अगर फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। दोस्तों हमारा इंस्टाग्राम हैंडल मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, Facebook पेज का भी लिंक दिया है, चाहे तो आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में। Okay bye, tata and thank you for watching.